बिजनौर पुलिस अधीक्षक द्वारा कंट्रोल रूम का किया गया आकस्मिक निरीक्षण निरीक्षण के दोरान विभिन स्थानों पर लगाए गए IP कैमरों वो मुख्य चौराहों के CCTV कैमरों को चेक कर दिये गए आवश्यक दिशा निर्देश बिजनौर पुलिस अधीक्षक द्वारा पुलिस कार्याले का किया गया वार्शिक निरीक्षण महिला हेल्प डेस्क और फीडबैक सेल का निरीक्षण कर दिये गए आवश्यक दिशा निर्देश धामपुर के एक गाम में चार साल की बच्ची के साथ दरिंदगी करने का मामला आया सामने घेर में ले जाकर किया गलत काम पुलिस ने आरोपी युवक को किया गिरफतार अपर पुलिस अधीक्षक नगर द्वारा आगामी त्योहारों के द्रिष्टिगत थाना कोत वाली शहर क्षेत्र के मुस्लिम फंड काजी पाड़ा पर धर्म गुरुओं ववसंभरात व्यक्तियों के साथ की गई गोश्थी दिये गए आवश्यक दिशा निर्देश नूरपुर में प्रॉपर्टी लेन देन में हुई थी मुरगा फार्म मालिक की हत्या हत्यारे ने चालाकी से शव को जाड़ियों में फैंक कर हत्या को दिया था दुरगटना का रूप पुलिस ने आरोपी युवक को किया गिरफतार नूरपुर के विवेक कोलेज के सामने कार सवार ने साइकिल सवार को मारी टक कर हादसे में घायल युवक को ई रिक्षा में बैठा कर अस्पताल में कराया भरती नूरपुर में आगामी होली हवन जुलूस को लेकर हुई एक बैठक बैठक में सर्व सम्मती से पुरानी कमेटी को ही पूरे एक बार चुनते हुए उमेश त्यागी को अध्यक्ष एवं संजीव जोशी को बनाया गया महामंत्री अमरोहा के हसनपुर में कॉलेज में विधायक ने छातर छात्राओं को स्मार्टफोन का किया वितरण स्मार्टफोन पाकर छात्र छात्राओं के खुशी से खिल उठे चहरे अमरोहा में एक पिटबुल ने मासूम पर हमला कर किया घायल मासूम को सरकारी अस्पताल में कराया गया भरती संभल में पति पत्नी और वोका कई घंटे तक सड़क पर चला हाई वोल्टेज ड्रामा पत्नी और महिला के बीच हुई मारपीट मौके पर पहुँची पुलिस संभल में आगामी त्योहारों को शांती पूर्वक संपन्न कराने एवं लोकसभा चुनाव के मद्देंजर पुलिस प्रशासन अलर्ट पुलिस अधीकशक ने फुट पेट्रोलिंग कर असामाजिक तत्वों को संकेत दिया कि अगर कोई भी हरकत की तो उने बख्षा नहीं जाएगा देहरादून से चलकर लखनव जाने वाली वंदे भारत एक्सप्रेस का मुरादाबाद जंक्शन पर किया गया भव्य स्वागत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वर्चुल माध्यम से ट्रेन को हरी जंडी दिखा कर देहरादून स्टेशन से किया रवाना अफजलगड में आबादी के नस्दीक गुलदार की चहलकदमी से ग्रामीनों में देहशत का माहौल कार सवार लोगों ने गुलदार को टहलते हुए कैमरे में किया कैद।